Good morning students, कैसे है आप सब लोग, I hope आप सब लोग ठीक होगे So, आज हमारी क्लास का 15th day है, 15th day means मेh मन्त का हमारी last class है आज ठीक है, तो आपको क्या करना है मेh मन्त का, आज वर्क आपको सारा complete करना है और आपको जैसे पता है कल आपको submit कराना है, ठीक है तो आपको क्या करना है सुंदर सुंदर handwriting में करना है ठीक है बहुत सुंदर handwriting में करना है और क्या करना है कल इसको submit भी करवाना है complete करके ठीक है तो आज का हमारा topic भी same है unseen passage क्या topic है unseen passage है unseen passage मतलब क्या होता है मैंने आपको बताया ही था जिसको हमने पहले कभी देखा नहीं होता वो पैसेज हम first time read कर रहे हैं ठीक है तो first time इस passage को चलो हम read करते हैं आर्ती is Manu's best friend आर्ती Manu की best friend है she is getting ready to go Manu's birthday party in the evening वो Manu की birthday party पे जाने के लिए तयार हो रही है she brought a big book of story as birthday gift for Manu उसने Manu के birthday gift के लिए चाली है बहुत बड़ी story book लिए आर्ती wants to wrap it in red color paper आर्ती इसे red color की paper में wrap मतलब उसको pack करना चाती है she knows that red is Manu's favorite color उसको पता है की Manu का favorite color red है she can't find any red paper उसे और उसे कोई red color का paper नहीं मिला है आर्ती is sad इस वज़े से आर्ती sad ठीक है अब इसकी question आंसे देखते है who is Manu's best friend Manu का best friend कौन है where is आर्ती going in the evening आर्ती शाम के समय कहां जा रही है what gift आर्ती has for Manu आर्ती के पास Manu के लिए क्या gift है which is Manu's favorite color Manu का favorite color क्या है write the opposite of happy from the passage इस passage में से happy का opposite ढूंडना है opposite क्या होता है ultra विप्री शब्ड ठीक है तो इसको passage को अच्छे से read करना और इसको question answer अपनी FNP पे लिखने है जासे कल किये थे ना वैसे ही आज करना है two passage है दोनों passages को अपनी FNP में write करना है और कल अपना work submit कराना है और अपना ध्यान रखो कोरोना है बहुत बचके रो ठीक है thank you students